भारत सरकार ने नया कार्ड लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है APAAR card. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस कार्ड के आखिर फ़ायदे क्या है और आपको कैसे इसको ऑनलाइन अप्लाई करना है। इस वीडियो को अगर आप देखेंगे तो आप इसको अप्लाई करना भी सीख जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करें। तो अब बात करते हैं कि APAAR card का आखिर यूज़ क्या है। तो यहाँ पर हमें बताया गया है APAAR card भारत में निजी और सरकारी स्कूलों या कॉलेजों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए शिक्षा मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया एक डिजिटल आईडी कार्ड है। अपार का पूरा नाम automated parliament academic account registry है। इस कार्ड का मुख्य उद्देश्य यह है कि छात्र कार्ड में अपनी डिग्री, शैक्षणिक क्रेडिट और अन्य जानकारी एकत्र कर सकता है, स्टोर कर सकता है। APAAR card में बारह अंकीय अपार नंबर होगा। जिस तरह आधार कार्ड में बारह अंकों का नंबर होता है, उसी तरह APAAR card में भी बारह अंकों का नंबर होगा, जो एक विशिष्ट पहचान संख्या होगी, जिस नंबर का उपयोग करके छात्र सभी लाभ प्राप्त कर सकता है और शैक्षणिक रिकॉर्ड को आसानी से स्टोर कर सकता है। यह बच्चों के आधार कार्ड से लिंक भी कर दिया जाएगा और APAAR card को नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत बनाया गया है। इस कार्ड का उपयोग एडमिशन प्रोसेस के लिए भी किया जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पर से हम समझ सकते हैं कि APAAR card का यूज स्कूल या फिर कॉलेज में एडमिशन के लिए या फिर स्कूल से कॉलेज से कोई भी लाभ लेने के लिए और एजुकेशन डेटा स्टोर करने के लिए यूजफुल रहेगा। तो अब जानते हैं कि APAAR card के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। APAAR card को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले A B C dot government dot in इस साइट पर आ जाना है। इस साइट की लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन शो कर दिया जाएगा, जहाँ पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर स्टूडेंट्स का ऑप्शन शो कर दिया जाएगा, जिसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो APAAR card में अप्लाई करने के लिए हमें डिजी लॉकर में अकाउंट बनाना होगा। अगर आपका ऑलरेडी डिजी लॉकर में अकाउंट है तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर और पिन डालकर सीधा ही साइन इन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका अकाउंट डिजी लॉकर में नहीं है तो यहाँ पर आपको साइन अप पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर से अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे। यहाँ पर जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जब आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे तो ओटीपी एंटर करने का बॉक्स भी ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना फुल नेम एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। यहाँ पर से जेंडर सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर से आप कोई भी यूज़र नेम अपना क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पर अपना कोई भी पिन सेट कर लेंगे चार अंकों का और यहाँ पर वही पिन फिर से एंटर करके यहाँ पर इस बॉक्स पर क्लिक करके वेरीफाई कर देंगे। एक बात ध्यान रखिए, यहाँ पर आप जो डिटेल एंटर करेंगे वो उस स्टूडेंट की एंटर करेंगे जिसका हम APAAR card बना रहे हैं। तो यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक करके अपनी आगे की प्रोसेस कंप्लीट करके अपना डिजी लॉकर में अकाउंट ओपन कर लेंगे। तो मेरा ऑलरेडी डिजी लॉकर में अकाउंट है तो मैं चलिए यहाँ पर से लॉगिन कर देता हूँ। अब जैसे ही डिजी लॉकर में लॉगिन करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर नीचे आपको अलो पर क्लिक कर देना है। अब जिस भी यूनिवर्सिटी में या फिर जिस भी स्कूल में अभ्यास करते हैं यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर एडमिशन ईयर सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर से आपका ID card identity type select कर देंगे और यहाँ पर से आइडेंटिटी वैल्यू सिलेक्ट करके नीचे सबमिट पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद आप सक्सेसफुली अपना APAAR card बना सकते हैं।